Hey guys, hello and welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। सो, आज के वीडियो में हम बात करेंगे उत्तरांचल यूनिवर्सिटी की, जिनकी तरफ से PhD एडमिशन्स के लिए फॉर्म आए हुए हैं। सो, आप में से जो भी इंटरेस्टेड है वो अप्लाई कर सकता है। इसी से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन हमें वेबसाइट पर मिलती है हम इस वीडियो में कवर करेंगे। एंड सबसे पहले लास्ट डेट्स की बात करें, सो सेवन्थ ऑफ अगस्त 2021 तक आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। सो, चलिए अब हम उत्तरांचल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर विजिट करते हैं और देखते हैं हमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो ये है वेबसाइट उत्तरांचल यूनिवर्सिटी की और वेबसाइट भी यही है, that is uttaranchaluniversity.ac.in। So आपको इस पर्टिकुलर वेब पेज और बाकी जितने भी वेब पेजेस वेबसाइट्स हैं उन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप चेक कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो और चैनल हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चैनल को। एंड यस, तो देखिए सबसे पहले जब आप इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे विजिट करेंगे तो आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पे फ्लैश जो न्यूज़ हो रही है, मूव कर रही है, उसमें आपको सबसे पहले भी ऑप्शन दिखेगा, otherwise you can scroll it down. And यहाँ पे न्यूज़ का ये सेक्शन है और फर्स्ट ही आपको दिख रहा है fifth July dated PhD admission notification session 2021-2022। तो यस, हम इसी पे क्लिक करेंगे, इसे ओपन करेंगे तो ये पर्टिकुलर पेज ओपन होगा। यहाँ पे you can see notice and ये सबमिट इंक्वायरी वाला सेक्शन बार बार ओपन होगा। सो यस, आप उसे कैंसिल कर दीजिएगा बेसिकली। यहाँ पे देखिए PhD research program is being offered in the following fields. Fields हम देखेंगे जो मेन फैकल्टीज़ हैं, ठीक है, वो क्या है। सो मैनेजमेंट है, लॉ है, बायोटेक्नोलॉजी है, उसके बाद केमिस्ट्री डिपार्टमेंट है, then C S C, mechanical engineering, English, physics, civil engineering, food science and nutrition, food technology, maths and computer applications. So ये मेजर फैकल्टीज़ या फील्ड्स ऑफ स्टडीज़ हैं। उसके बाद यहाँ पे आप पीडीएफ फॉर्म देख सकते हैं, अप्लाई नाउ का ऑप्शन है और रीड मोर का भी ऑप्शन है। सबसे पहले यहाँ पे ये जो नोटिस दिया हुआ है हम इसे देख लेते हैं। फिफ्थ जुलाई डेटेड है, येस। और यहाँ पे देखिए स्ट्रीम्स फिर से दी हुई हैं। सो ओवरऑल स्ट्रीम्स 13 है, ठीक है। First is law, then management, C S C, mechanical, physics, chemistry, biotech, English, maths, food tech, computer applications, food nutrition and dietetics, and last one is civil engineering. और एलिजिबिलिटी में मास्टर्स डिग्री आपकी रेलिवेंट स्ट्रीम में है with 55% marks general category and 45% marks for S C S T category, तो आप एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट डेट्स दी हुई है। So date of registration fifth of July से ही स्टार्ट हुआ है registration and seventh of August is the last date. Then entrance exam जो कि ऑफलाइन होगा उसकी डेट है सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त 2021, 17 अगस्त को होगा। फिर है टाइम ऑफ एंट्रेंस एग्जाम जो कि ten A M to twelve noon है। उसके बाद इंटरव्यू का टाइम है two P M onwards. Okay, so I think same day में ही अनाउंस होगा एंट्रेंस, और उसके बाद वहीं पर आपको इंटरव्यू देना होगा। देन है रिजल्ट डिक्लेरेशन है basically, so it is twenty first of August जब फाइनल रिजल्ट्स आएंगे। Then admission fee, course work, इससे रिलेटेड डेट है बेसिकली। सेमेस्टर में जो आपका है वो सितंबर में स्टार्ट होगा। एंट्रेंस एग्जाम होगा तो उसमें 50% मार्क्स आपके होने चाहिए।
क्वालिफाई करने के लिए। एंड उसके अलावा जो कोर्स होगा दैट इज़ क्वेश्चन पेपर होगा, syllabus I can say, so उसमें 50% क्वेश्चन रिसर्च के होंगे, 50% आपके जो भी सब्जेक्ट है उसमें हो उसके क्वेश्चंस होंगे। ओके, एंड उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट तो नॉर्मल चीज़ें आप चाहे तो इन्फॉर्मेशन के लिए देख सकते हैं। एंड यस, एक चीज़, यस ये एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी ही है, उत्तरांचल यूनिवर्सिटी। ओके, अब हम रीड मोर पे क्लिक करें, उससे पहले हम अप्लाई नाउ पे क्लिक करके देख लेते हैं, because application fee I think यहाँ पे हमें देखने को मिलेगी। सो यहाँ से आप रजिस्टर कर सकते हैं। ओके, उसके बाद है इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस। सो सबसे पहले रजिस्टर करना है आपको, रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना है, देन लॉगिन करके बाकी डिटेल्स आपको फिल करनी है। कंफर्मेशन मेल आपको जाएगा, उसी में एक्टिवेशन लिंक होगी, उस लिंक के थ्रू आपको एक्टिवेट करना है अपना अकाउंट। एंड उसके बाद आप किससे जो भी इंफॉर्मेशन मांगी जाए आप उसे फिल करेंगे और फिर पेमेंट डिटेल्स जो है वो रेडी रखिएगा, बिकॉज आपको उसी टाइम पेमेंट करना होगा। पेमेंट की बात हुई है, सो येस एप्लीकेशन फ़ी है rupees twelve hundred and processing fee है फिफ्टी रुपीज़, जो कि मतलब ओवरऑल ट्वेल्व फिफ्टी हो गया। ठीक है, आपको ऑनलाइन पेमेंट करना है। देन रिसिप्ट जनरेट जो होगी आप उसे रखिएगा अपने पास संभाल करके। कंफर्मेशन मेल भी आई थिंक आपको मिलेगा एंड बाकी जो रिफंड है या कैंसलेशन पॉलिसी है वो आप पढ़ सकते हैं। जो प्रिंट आउट होगा उसे प्लीज़ संभाल कर रखिएगा, चाहे वो एप्लीकेशन फॉर्म का हो या पेमेंट रिसिप्ट हो, जो भी हो। ओके, एंड यस यहाँ पे बाकी सारी इन्फॉर्मेशन है। अब हम जो रीड मोर का ऑप्शन था उस पर क्लिक करेंगे एंड बाकी सारी इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ देखने को मिलेगी। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो फील्ड ऑफ स्टडी ही गिवन है, उसके बाद है programme duration, so three year minimum है और पार्ट टाइम के लिए है four year minimum. So full time part time आप पूछते हैं, फुल टाइम पार्ट टाइम दोनों ही प्रोग्राम जो है वो यहाँ अवेलेबल हैं। एलिजिबिलिटी, सो आपको बताया मास्टर्स डिग्री हो, 55% मार्क्स होने चाहिए मिनिमम जनरल के लिए एंड रिजर्व कैटेगरीज के लिए 45% मिनिमम मार्क्स होने चाहिए। उसके बाद यहाँ पे है एम फिल कोर्स वर्क, तो जिन भी कैंडिडेट्स ने एम फिल कोर्स वर्क किया है मिनिमम 55% मार्क्स के साथ या ग्रेड बी है, सो आप भी एलिजिबल हैं। एंड उसके बाद ऑब्वियसली डिग्री भी कंप्लीट की हो। ओके, एंड मार्क्स 55% है, रिलैक्सेशन 5% का है रिजर्व कैटेगरीज के लिए। उसके बाद पर्सन जिनका जो एम फिल थीसिस है या डिसर्टेशन है वो हो चुका है, वाइवा वर्क पेंडिंग है, वो भी ले सकते हैं एडमिशन। इसी तरह से और इन्फॉर्मेशन गिवन है, सो आई रिक्वेस्ट कि आप देख लीजिएगा अगर आप एम फिल या बाकी डिग्रीज हैं आपके पास। Fee structure, so yes private university है, so as expected registration fee है जो एक ही बार लगेगी वो है फिफ्टी थाउजेंड। ओके, सो ये ट्यूशन फीस से एक्स्ट्रा है। Okay, fifty thousand registration fee, then fifty thousand ही ट्यूशन फ़ी भी है। एनरोलमेंट फ़ी जो कि एक टाइम लगेगी वो है five thousand. Okay, then tuition fee you can see हर सेमेस्टर में अभी तो फिफ्टी थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड दिया हुआ है। एंड उसके बाद थीसिस सबमिशन के लिए है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो कि आपको ऑब्वियसली थीसिस सबमिशन के टाइम पे देने होंगे। सो यही सारे डिसएडवांटेजेस हैं I can say you know financial level पे।
बिकॉज़ हमारी थीसिस हम सबमिट कर रहे हैं, हमने वर्क किया है, उसके लिए भी हमें पेमेंट करनी पड़ती है और वो भी लार्ज सम ऑफ मनी है ये। ओके, सो येस सेंट्रल या हमारे बाकी यूनिवर्सिटीज़ में इतनी फ़ीस नहीं होती है। Then degree convocation and alumni fees है five thou sorry four thousand. Part time mode के लिए जो फ़ी है वो ट्यूशन फ़ी थोड़ी सी कम है, रजिस्ट्रेशन फ़ीस सेम है, उसके बाद tuition fee you can see thirty seven thousand five hundred है, देन थीसिस सबमिशन सेम है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, देन डिग्री का फोर थाउजेंड ही है। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए, लेकिन नोट में लिखा है कि इन केस स्कॉलर जो है अपना जो थीसिस है उसे सबमिट नहीं कर पाएंगे टाइम फ्रेम में, जो भी प्रिस्क्राइब टाइम है उसमें, और उनका जो रिसर्च है वो एक्सटेंड होता है तो एक्सटेंडेड के लिए भी आपको पे करना होगा। ओके, लिखा भी था फिफ्टी थाउजेंड ट्यूशन फ़ी है। उसके बाद प्री PhD कोर्स वर्क के यहाँ पे आई थिंक सिलेबस या बाकी इन्फॉर्मेशन गिवन है। देन है एप्लीकेशन प्रोसेसर, जिसमें आपको येस एंट्रेंस में पहले अपीयर होना होगा, फिर आपका इंटरव्यू होगा। येस, जो भी कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने नेट क्वालिफाई किया है इंक्लूडिंग जे आर एफ, उसके बाद कोई भी फेलोशिप अगर आपको मिलती है, ठीक है, टीचर फेलोशिप होल्डर या स्लेट गेट क्वालिफाइड है, तो आप एग्जेम्प्टेड हैं एंट्रेंस टेस्ट से, आपको डायरेक्टली इंटरव्यू देना होगा। ओके, सो ये क्वेश्चन कई और हमारी यूनिवर्सिटीज़ है, जैसे सेंट्रल या आई थिंक स्टेट यूनिवर्सिटीज़ है, जीवाजी भी है, उसके अलावा और भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनसे रिलेटेड भी कमेंट्स में आपने पूछा हुआ है। सो येस, ऑब्वियसली अगर आप जे आर एफ हैं तो आप एग्जेम्प्टेड हैं सिर्फ एंट्रेंस से। काउंसलिंग या आई मीन जो नेक्स्ट स्टेप है, आई थिंक पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी में भी इंटरव्यूज़ अब होंगे। ओके, सो जीवाजी में भी अभी जो है वो एंट्रेंस है एलेवेंथ ऑफ जुलाई को, एंड बाद में आपके इंटरव्यूज़ होंगे, ठीक है, जो भी एग्जेम्प्टेड हैं। एंड बाकी अंबेडकर यूनिवर्सिटी के भी अपडेट्स थे, आई होप कि आपको पता हो। एंड बांकुरा यूनिवर्सिटी, उनकी भी डेट्स और जो लिस्ट है एलिजिबल कैंडिडेट्स की वो भी आ चुकी है। सो अगर आपको नहीं पता है तो आई विल ट्राई कि मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूँ, आप चेक कर लीजिएगा। या फिर अगर आप चाहते हैं वीडियो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, बिकॉज वो you know I think last week की अपडेट है, इस वजह से सेपरेट वीडियो अभी मैंने नहीं बनाया क्योंकि आपको पता ही चल चुका होगा। So yes, do let me know in the comment section. And yes, coming back to this university, same है, इंटरव्यू होगा, उसके बाद आप सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है, जिनका भी होगा। देन यहाँ पे और भी इंफॉर्मेशन लिखी है, टू स्टेज का प्रोसेस है, मार्क्स कितने चाहिए, कितने क्वेश्चंस होंगे, जो मैंने ऑलरेडी आपको सारी चीज़ें बताई हैं। फिर यहाँ पे इंटरव्यू से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन है। एंड येस, इन्हें पढ़ लीजिएगा इन केस आप इंटरेस्टेड हो अप्लाई करने में तो। ओके, और अप्लाई कैसे करना है हमने देखा। बाकी एकेडमिक्स में देखिए यहाँ पे और चीज़ें लिखी है, जैसे phd जो एंट्रेंस है आपका उसका सिलेबस क्या है, कैंडिडेट लिस्ट ये तो पहले से होंगे, ठीक है, उनके लिए है। बाकी और इन्फॉर्मेशन के लिए आप देख सकते हैं, बिकॉज येस कुछ लोग इंटरेस्टेड होते हैं प्राइवेट में। So yes, that is it, ये थी इन्फॉर्मेशन। आई थिंक सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई हैं, सिर्फ एक ही इन्फॉर्मेशन नहीं दी है वो है, जो कि है फेलोशिप से रिलेटेड।
तो yes I think don't think कि कोई ख़ास फेलोशिप आपको प्रोवाइड की जाएगी, मिलेगी भी कि नहीं, आई एम नॉट श्योर, ठीक है। सो यस, ये थी आज की अपडेट या ये थी आज की information related to Uttaranchal university. So in case आप में से कोई इंटरेस्टेड है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड वन मोर थिंग, जो चीज़ें मैंने वीडियो में बताई होती हैं प्लीज़ आप उन्हें कमेंट सेक्शन में फिर से मत पूछा करिए, okay. And that is it, ये था आज का video. Thank you so much for watching.